नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel ज्ञान कामना पर। तो दोस्तों, अपने खुद के SSO ID se अपने Jan Aadhar Card में ऑनलाइन अपडेट कैसे करें, वो भी बिल्कुल फ्री में, बिना किसी ई मित्र की मदद से। चाहे आपको अपना मोबाइल नंबर अपडेट करना हो या फिर नया जोड़ना हो, किसी सदस्य की फोटो आपको चेंज करना हो या नाम आपको परिवर्तन करना हो, Address परिवर्तन करना हो, Jambandi आपको जोड़ना हो या फिर Income अपडेट करना हो, कहने का मतलब हर प्रकार का जो अपडेट है आप अपनी खुद की SSO ID से कर सकते हैं, वो भी फ्री में, घर बैठे अपने मोबाइल से, अपने घर के पीसी लैपटॉप से। तो इसी के बारे में इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाला हूं। अगर आपको भी अपने Jan Aadhar Card में किसी प्रकार का अपडेट करना है तो वीडियो के साथ वो आप बने रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Jan Aadhar में अपडेट करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपनी खुद के SSO ID में लॉगिन करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको जानकारी देना चाहूंगा कि यदि आपके पास पहले से ही कोई पुरानी SSO ID है तो उससे भी ये काम आसानी से कर सकते हो, या फिर खुद की SSO ID नहीं है तो नई SSO ID बना के भी ये काम आसानी से कर सकते हो। आपको नहीं पता है कि नई SSO ID कैसे बनाई जाती है तो इसके लिए भी हमारा दूसरा वीडियो है, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। करना क्या है, सबसे पहले आपको गूगल पे जाना होगा। यहाँ पे आपको सर्च करना होगा, ढूंढना होगा SSO ID। तो देखिए आपके सामने SSO ID की जो ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है वो आ जाएगा। इस पर आपको क्लिक करना है और इस तरह से लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। यहां पर आने के बाद सबसे पहले तो आपको SSO ID डालनी है, पासवर्ड डालना है, ये जो कैप्चा है इस बॉक्स में आपको डालना है, फिर आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। अब जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करोगे तो इस तरह से आप अपनी SSO ID में लॉगिन हो जाओगे। इस तरह का इंटरफेस आपको यहाँ पे दिखाई देगा। यदि आपने अपनी SSO ID में पहले कोई एप्लीकेशन को यूज किया, अगर इस तरह का इंटरफेस आपको नहीं दिखाई देता है, पहली बार SSO ID को यूज करने जा रहे हो, तो फिर आपको इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा जहां पर काफी सारी एप्लीकेशन आपको नजर आएंगे। यहां पर एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है जन आधार। आप यहां पे देख सकते हो इस प्रकार का लोगो है। हालांकि मेरे केस के अंदर ये सबसे पहले नंबर पे आ रखा है। हो सकता है कि शायद आपके केस में यहां पर आपको नहीं मिले, तो आपको अल्फाबेट यानी एबीसीडी के हिसाब से नीचे जाके जे के ऊपर आपको सर्च कर लेना है। लेकिन दोस्तों, अपने Jan Aadhar Card में अपडेट करने से पहले एक जानकारी आपको देना चाहूंगा। देखिए, आप अपने Jan Aadhar Card में तभी अपडेट कर सकते हो जब आपके SSO ID के साथ आपका जन आधार नंबर लिंक होगा। और जन आधार को लिंक करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपनी SSO ID की जो प्रोफाइल है वो आपको अपडेट करना पड़ेगा। अगर वो पहले से ही अपडेट है तो दोबारा इसकी आवश्यकता नहीं है। और प्रोफाइल अपडेट करने के लिए यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर आपको प्रोफाइल का नाम दिखाई दे रहा है और यहाँ पे देखिए आपको पेंसिल का ऑप्शन नजर आ रहा है। इस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो देखिए इस तरह से आपकी SSO ID की प्रोफाइल है वो ओपन हो जाएगी, जहां पर आपके बारे में कुछ बेसिक सी जानकारी आपको दिखाई देगी, जैसे आपका नाम है, मोबाइल नंबर है, ईमेल आईडी।
अगर ये आपको सही नहीं दिखाई दे रही है तो आप इसमें भी अपडेट है वो कर सकते हैं। और यहाँ पे नीचे देखिए आपको जन आधार आईडी या इनरोलमेंट आईडी का एक सेक्शन आपको मिलेगा या कॉलम आपको मिलेगा। यहाँ पर आपको अपना जन आधार नंबर वो डालना है। जन आधार नंबर डालने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगी, उसे आपको वेरीफाई करना है। वेरीफाई होते ही आपका जन आधार है SSO ID के साथ लिंक हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ से अपडेट करना है। जब तक आप अपडेट नहीं करोगे तब तक आपकी प्रोफाइल वो सेव नहीं होगी। मैं यहाँ पे इसको कैंसिल कर रहा हूँ क्योंकि मैंने पहले से ही जन आधार आईडी है वो अपनी SSO ID के साथ वो लिंक कर रखी है। अब जैसे आप अपडेट करते हो या फिर कैंसिल करते हो तो वापस आप SSO ID के डैशबोर्ड पे आ जाते हो। यहाँ पर आने के बाद फिर से आपको जन आधार वाली ये जो एप्लीकेशन है इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपकी जो SSO ID है वो जन आधार पोर्टल पे रीडायरेक्ट हो जाएगी। यहाँ पर आने के बाद एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा एनरोलमेंट, आपको इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जब आप इस पे क्लिक करोगे तो और भी देखिए काफी सारे ऑप्शन है आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको नजर आएगा सिटीजन एडिटिंग, मैं आपको जूम करके वो दिखाता हूँ सिटीजन एडिटिंग, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए आपकी जन आधार संख्या दिखाई देगी। उसके बाद खोजे वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, ओके वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो ऐसे में आपके जन आधार कार्ड के साथ जितने भी मेंबर या सदस्य जुड़े हुए हैं उनकी लिस्ट है कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे वो दिखाई देगी। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए जन आधार में अपडेट करने के लिए आपको पहले ऑनलाइन केवाईसी वो करनी पड़ेगी और केवाईसी के लिए देखिए आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगी। यहाँ पर जिस मोबाइल नंबर पे आप ओटीपी चाहते हो उसको आप यहाँ पे सिलेक्ट है वो कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए आधार से भी आप कर सकते हो और जन आधार से भी आप कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे जन आधार को सिलेक्ट कर रहा हूँ, फिर आपको ओके पे क्लिक करना है। तो ऐसे में एक ओटीपी है वो आपके मोबाइल नंबर पे आ जाएगी, वो आपको यहाँ पे डालना है। ओटीपी डालने के बाद आपको ये वेरीफाई वाला ऑप्शन है, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यदि आपकी ओटीपी सही है तो इस तरह से आपका जन आधार है वो ओपन हो जाएगा। जहाँ पर सबसे पहले जन आधार में आपके परिवार का जो मुखिया है उसकी डिटेल आपको यहाँ पे दिखाई देगी। जैसे उसकी फोटो है यहाँ पे दिखाई दे रहा है, उसका नाम आपको यहाँ पे है वो दिखाई दे रहा है। अगर मुखिया के नाम में एड्रेस में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन करना है तो यहाँ से आप कर सकते हैं। ठीक है, देखिए सारी डिटेल आपको यहाँ पे नजर आ रही है। फोटो यदि आपको चेंज करना है तो चॉइस फाइल वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है, फिर आपको अपलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे देखिए सबसे पहले मुखिया की जो फोटो है वो अपडेट करने चाहता हूँ, तो मैं एक बार फोटो है वो यहाँ से सिलेक्ट है वो कर लेता हूँ। तो देखिए ये हमारी फोटो है, मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। अपलोड वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो ऐसे में देखिए आपकी फोटो है यहाँ पे अपलोड हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए एक जब भी अपन जन आधार को ओपन करते हैं तो यहाँ पे देखिए अल्पसंख्यक समुदाय का चयन करें। अगर आप अल्पसंख्यक समुदाय से हैं तो आपको येस करना है, अन्यथा आपको यहाँ पे नो करना है। तो हमने यहाँ पे ये चेंज कर दिया। इसके बाद मैं देखिए यहाँ पर अपनी भूमि है वो भी अपडेट करना चाहता हूँ, Jambandi है वो भी अपडेट करना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पे देखिए अन्य किसान है, इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूं, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए भूमि का प्रकार है, आपको सिलेक्ट करना है, क्योंकि देखिए जब आप जन आधार में अपडेट करते हो किसी प्रकार का तो देखिए 14-15 दिन का समय लगता है। तो ऐसे में मैं आपको यहाँ पे राय देना चाहूंगा कि जो भी आप अपने जन आधार में अपडेट करना चाहते हो वो एक साथ ही कर दीजिएगा, ताकि बार बार आपको यहाँ पे परेशान वो नहीं होना पड़े। तो यहाँ पे देखिए भूमि का प्रकार आपसे पूछा जा रहा है कि भूमि किस प्रकार की है, सिंचित है कि या असिंचित है, जो भी आप पे लागू होता है इसे सिलेक्ट कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे असिंचित है वो कर रहा हूं, क्योंकि भूमि में किसी प्रकार का कोई यहाँ पे कुआं वगैरह वगैरह नहीं है, ठीक है। चलिए इसके बाद यहाँ पे देखिए कुल भूमि धारक जमीन हेक्टेयर में कितनी हेक्टेयर में आप अपने हिसाब से वो लिख दीजिएगा। तो देखिए कम से कम आप यहाँ पे एक आपको यहाँ पे लिखना ही पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद जैसे हमने यहाँ पे एक लिखा तो यहाँ पे देखिए आपकी भूमि से संबंधित जानकारी यहाँ पे पूछी जाती है। अब इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए यहाँ पे नाम तो ऑटोमेटिक आ गया, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट है ना, उसको आपको सेलेक्ट करना है, आपका कौन सा डिस्ट्रिक्ट है सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपकी तहसील कौन सी है वो सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपका गांव कौन सा है वो सेलेक्ट कर लीजिएगा, मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद आपका जो खाता नंबर है वो आपको यहाँ पे डालना है। अब खाता नंबर आपको नहीं पता है तो या तो पटवारी से आप पता लगा सकते हैं, या फिर देखिए अपना खाता की एक वेबसाइट है उसके द्वारा भी आप पता लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे देखिए ये खाता नंबर है, यहाँ पे इसको सिलेक्ट है वो कर रहा हूं। अब जैसे मैंने यहाँ पे देखिए ये डाला, इसके बाद आपको सर्च करना है। अब जैसे आप सर्च करोगे तो यहाँ पे देखिए इस भूमि के साथ जितने भी अपने परिवार के सदस्य हैं उनका नाम आपको यहाँ पे दिखाई देगा, यानी ये भूमि किस किस के नाम है, ठीक है, केवल उन्हीं का नाम आपको दिखाई देगा। और यहाँ पे देखिए इसको सिलेक्ट है वो कर लेना है, ठीक है। फिर आपको ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो देखिए आपकी भूमि यहाँ पे जाके ऐड हो जाती है। और यहाँ पे एक बार ये चेक बॉक्स है, इसे आपको टिक लगाना है। सेव लैंड डिटेल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, तो आपकी भूमि से संबंधित जानकारी है यहाँ पे वो आ जाएगी, ठीक है। इसके बाद यदि आप कोई अन्य परिवर्तन करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए मान लीजिए उसका बैंक अकाउंट है या मेल आईडी है, मोबाइल नंबर है, तो देखिए हर का एक कॉलम आपको देखने को वो मिल जाता है। यहाँ पे देखिए मोबाइल नंबर का कॉलम आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। और नया मोबाइल नंबर आप जोड़ना चाहते हैं तो यहाँ पे आप लिख दीजिएगा, ओटीपी आएगी, वेरीफाई कर दीजिएगा। और यहाँ पे जानकारी देना चाहूंगा, देखिए यदि आप अकेला मोबाइल नंबर अपडेट करने जा रहे हैं या ऐड करने जा रहे हैं तो उसके लिए देखिए यहाँ पे वेरिफिकेशन की आवश्यकता नहीं होती है, वो तुरंत अपडेट हो जाता है। बाकी जो भी आप अपडेट करोगे ना उसमें 14-15 दिन का समय लग जाता है, क्योंकि आधार अपडेट के लिए कई जो स्टेप है गुजरना पड़ता है। पहले गांव लेवल पे होता है, फिर पंचायत लेवल पे होता है, डिस्ट्रिक्ट लेवल, फिर स्टेट लेवल से होता है, तो ऐसे में 14-15 दिन का समय है वो लग जाता है। तो जो भी आप अपडेट करना चाहते हैं आराम से अपडेट कर लीजिएगा। बैंक अकाउंट जोड़ना चाहते हैं मुखिया के अकाउंट में तो यहां से अपडेट कर दीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे देखिए Address पता है, उसका नाम है, जो भी डिटेल आप परिवर्तन करना चाहते हैं संबंधित कॉलम से जाके आप अपडेट है वो कर दीजिएगा। परिवार के मुखिया की डिटेल अपडेट करने के बाद पहले आपको सेव करना है। सेव करे वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, तो जो भी आपने यहाँ पे डाटा को अपडेट किया है वो सेव हो जाएगा। सेव होने के बाद देखिए उसकी डिटेल है सबसे ऊपर आपको यहाँ पे वो दिखाई देगी। अगर एक बार इसे वेरिफिकेशन के लिए देखना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए उसकी डिटेल आ जाती है। देखे वाले ऑप्शन पे क्लिक करके उसकी डिटेल आप देख सकते हैं। अब इसके अलावा परिवार के जो अन्य सदस्य हैं उसमें भी यदि किसी प्रकार का कोई संशोधन अपडेट करना चाहते हैं तो आपको थोड़ा सा नीचे आना है, यानी लास्ट में आपको आना है। और लास्ट में देखिए आपको सदस्यों के नाम है वो दिखाई देंगे। अब जिस भी सदस्य की डिटेल आप अपडेट करना चाहते हैं उस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। ये रेडियो बटन दिया गया है, इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप सिलेक्ट करोगे तो उस सदस्य की डिटेल है वो ओपन हो जाएगी। देखिए वो सदस्य है, उसका जो फॉर्म है इस तरह से देखने को आपको मिल जाएगा। जो भी डिटेल आप सदस्य की अपडेट करना चाहते हैं वो आराम से अपडेट कर दीजिएगा, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है। यहाँ पे आपको एक बार Income के लिए बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए अगर Income किसी मेंबर की आपको अपडेट करनी हो तो यहाँ पे देखिए Income है, यहाँ पे आ रखा है Income, यहाँ से अपडेट कर सकते हैं। कितनी Income है वो लिख दीजिएगा। स्टूडेंट की है, गृहिणी की कोई Income नहीं होती है तो जीरो जीरो कर दीजिएगा, तो ये ऑटोमेटिक है वो ले लेगा। अगर आपको मोबाइल नंबर अपडेट करना है तो यहाँ पे देखिए पहले से एक मोबाइल नंबर ऐड है, इसको हम परिवर्तन करना चाहेंगे, नया अपडेट करना चाहते हैं अपन, तो यहाँ पे मैं नया मोबाइल नंबर है वो इस तरह से लिख देता हूँ। इसके बाद देखिए आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको यहाँ पे डालना है। ओटीपी डालने के बाद वेरीफाई ओटीपी वाला ऑप्शन है, इसको आपको ओके करना है। तो देखिए आपकी ओटीपी वेरीफाई हो जाएगी और आपका नया मोबाइल नंबर है इस तरह से अपडेट हो जाएगा। डिटेल अपडेट करने के बाद यहाँ पे देखिए लास्ट में आपको अपडेट करेगा ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जानकारी आपको यहाँ पे देना चाहूंगा कि जब भी आप कोई मेंबर को अपडेट करते हो, कोई परिवर्तन करते हो, तो लास्ट में आपको हर बार अपडेट करना पड़ेगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है। जब तक आप अपडेट नहीं करोगे तो उसकी डिटेल वो सेव नहीं होंगी। जैसे आप अपडेट पे क्लिक करते हो तो देखिए डिटेल है कुछ इस तरह से वो सेव हो जाती है, पेज है थोड़ा सा पीछे आ जाता है। अब यहाँ पे देखिए लास्ट के अंदर मान लीजिए जब आपने पूरी तरह से अपडेट कर दिया, हर एक कैंडिडेट की डिटेल है आपने अपडेट कर दी। अब ये चाहते हैं कि भैया मेरी तरफ से ये काम 100% हो गया, अब मैं इसको वेरिफिकेशन के लिए भेजना चाहता हूं। तो देखिए सबसे लास्ट में आपको वेरिफिकेशन के लिए भेजे ये ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। जब तक आप इस पे क्लिक नहीं करोगे ना तब तक आपका जन आधार कार्ड है वो भैया आगे डिपार्टमेंट के पास नहीं जाएगा। तो लास्ट में वेरिफिकेशन के लिए भेजे वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, ओके पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब जैसे आप ओके पे क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पे रसीद संख्या है वो आ गई है, ओके वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। और ऐसे में देखिए जो एक्नॉलेजमेंट नंबर है वो आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे क्या-क्या परिवर्तन हुआ है वो आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे हमने यहाँ पे मेंबर की जो फोटो है वो अपडेट की है, कुछ यहाँ पे नॉर्मल जो डिटेल है, मोबाइल नंबर है वो हमने यहाँ पे अपडेट किया है, आप यहाँ पे देख सकते हो। इसे भविष्य के लिए सुरक्षित रखना है, आपको यहाँ पे प्रिंट पे क्लिक करना है और पीडीएफ फाइल में आप इसे सेव कर लीजिएगा, प्रिंट करने की आवश्यकता नहीं है, बस केवल इसके नंबर की आपको कई बार आवश्यकता वो पड़ जाती है। तो चलिए मैं यहाँ पे इसको सेव कर लेता हूँ, आप भी कर लीजिएगा, बस इतना काम हो गया। अब दोस्तों आपको कैसे पता चलेगा कि आपका जन आधार अपडेट हुआ है या नहीं हुआ, तो इसके लिए देखिए एक बार आपको पीछे जाना पड़ेगा, ये जो डैशबोर्ड है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो देखिए फिर से ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे देखिए पहला ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा फैमिली एनरोलमेंट स्टेटस, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे रसीद संख्या दिखाई देगी, खोजे वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो देखिए डिटेल आपको कुछ इस तरह से दिखाई देती है और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको नजर आता है जन आधार नामांकन सत्यापन की प्रक्रिया, इस वाले ऑप्शन पे ये जो प्लस का ऑप्शन है इसके थोड़ा सा नीचे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए आपने क्या क्या एडिटिंग की है, कब क्या किया है, वो सारी डेट आपको यहाँ पे दिखा देता है, ठीक है ना। और यहाँ पे देखिए प्रथम स्तरीय सत्यापन लंबित, यानी सबसे पहले अपनी ग्राम पंचायत से वेरीफाई होगा, फिर पंचायत समिति से, फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल से, फिर स्टेट लेवल से, ऐसे मतलब इसके दो तीन स्टेप हैं। तो यहाँ पे पहला स्टेप है गांव से इसको वेरिफिकेशन होगा, ठीक है ना। और यहाँ पे देखिए आपके गांव का नाम या आईडी आपको दिखा देता है, ठीक है ना। और अगर मान लीजिए आपने यहाँ पे एडिटिंग की है और आपकी तरफ से एडिटिंग कंप्लीट हो गई है, तो यहां पे देखिए आपको दिखाई देगा एडिटिंग पूरी हो चुकी है। अगर आपने एडिटिंग कंप्लीट नहीं की है, वेरिफिकेशन के लिए आपने नहीं भेजा है, तो यहां पे देखिए आपको देखने को मिल जाएगा जन आधार कार्ड की एडिटिंग प्रक्रियाधीन है, यानी अभी फाइनल वो अपडेट नहीं किया उन्होंने, डाटा को लॉक नहीं किया है, इस तरह से आप मान लीजिएगा। तो लास्ट में आपको वेरिफिकेशन के लिए भेजे वाला जो ऑप्शन मैंने आपको पहले बताया है, जब आप उस पर क्लिक करोगे तब आपको ये स्टेटस है वो देखने को मिलेगा। अब दोस्तों यहां पे देखिए हमने अपडेट तो कर दिया, मैंने आपको बताया कि अपना जन आधार अपडेट होने में चौदह से लेके पंद्रह दिन का समय वो लग जाता है। हालांकि वैसे तो देखिए ये काम है वो पांच से लेके सात दिन के अंदर अंदर हो जाता है, लेकिन डिपार्टमेंट के नियम अनुसार की बात करें तो चौदह से लेके पंद्रह दिन का समय लगता है। पंद्रह दिन में तो आपको वास्तव में ही पता लग जाएगा। बार बार आपको इसका जो स्टेटस है यहीं से चेक करना है। जैसे जैसे वो वेरीफाई होता रहेगा या कोई कमी निकाली जाएगी तो उसका स्टेटस आपको यहाँ पे नजर आ जाएगा। हालांकि फिलहाल मेरे केस में तो नहीं आ रहा है क्योंकि हमने अभी इसको लॉक ही किया है, ठीक है ना। तो यहां से ही आपको स्टेटस देखना है, बस यही काम करना है। तो दोस्तों इस प्रकार से हम अपनी SSO ID से अपने जन आधार कार्ड में किसी भी प्रकार का अपडेट कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। अगर जानकारी आपको पसंद आई हो तो यार वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, और इसको लेके यदि आपके और भी कोई सवाल है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। अगर आप इसी प्रकार की नई नई जानकारियां चाहते हैं तो भैया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन उसे जरूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी हम हमारे चैनल पे इस प्रकार के कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसका एक नोटिफिकेशन है वो आपको मिलता रहेगा। और SSO ID से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो है उन सबके लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है वो आपको मिल जाएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।